Hello students, welcome back to Academic Learning Vidyapeeth. तो आज की वीडियो हम लोग बात करेंगे केमिस्ट्री के चैप्टर फर्स्ट के NCERT क्वेश्चंस के बारे में। तो नंबर फर्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि why should a magnesium ribbon be cleaned before burning in air. इसका मतलब है कि यहाँ पे मैग्नीशियम रिबन है वो जलाने से पहले हमें साफ़ क्यों करना चाहिए। तो नीचे यहाँ पे लिखा हुआ है magnesium ribbon reacts with oxygen present in air to form a protective layer and inert magnesium oxide on its surface. का मतलब ही है हमारा कि मैग्नीशियम रिबन होता है वो एयर से रिएक्ट करके एक प्रोटेक्टिव लेयर बना लेता है जो कि मैग्नीशियम ऑक्साइड की होती है। यहाँ पे लिखा हुआ भी है, आप लोग देख पा रहे हैं। तो इस लेयर की वजह से ये अनरिएक्टिव लेयर होती है तो ये जलने से रोक देती है, और अगर ये लेयर होगी तो जो मैग्नीशियम रिबन है हमारा वो फायर बर्न नहीं कर पाएगा। तो इसी वजह से यहाँ पे जलाने से पहले हम लोग इसको साफ़ कर देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है यहाँ पे सेकंड में कि write the balance equation for the following chemical reactions. तो इस केमिकल रिएक्शन के लिए यहाँ पे दिया हुआ है कि hydrogen plus chlorine equals to hydrogen chloride, यानी कि यहाँ पे हाइड्रोजन का एच टू होता है, C L two equals to S C L, ये आप लोग ईजिली बना सकते हैं। बेरियम क्लोराइड यानी कि B A C L two और aluminium sulphate A L two S O four का होल थ्राइस इक्वल्स टू। अब यहाँ पे आप लोगों को देखना है कि इन दोनों से मिलके कौन सा जो कंपाउंड है हमारा वो बन रहा है। तो यहाँ से हमने बी ए उठाया और यहाँ से एस ओ फोर उठाया, यानी कि बेरियम और सल्फेट, तो यहाँ पे बी ए बेरियम सल्फेट बन गया और बचा हुआ हमारा ए एल ये था और सी एल टू ये था, तो यहाँ पे एल सी एल थ्री था। और आप लोगों को कमेंट सेक्शन में बताना है कि यहाँ पे कौन सी रिएक्शन, कौन सी टाइप की रिएक्शन लग रही है। नेक्स्ट दिया हुआ है यहाँ पे two N A, two N A plus two H two O. तो two N A plus two H two का मतलब क्या है, सोडियम यहाँ पे दिया हुआ भी था कि sodium plus water equals to sodium hydroxide. तो two N A plus two H two O equals to two N A O H plus H two, यानी कि ये एन ए दिया हुआ है, ये एच टू ओ, तो एन ए और एच टू ओ से मिलकर हम लोगों का कौन सा कंपाउंड बनता है, तो यहाँ पे एन ए ओ एच यानी कि सोडियम हाइड्रोक्साइड बनता है। देखो आप लोगों को रिएक्शंस तभी याद होंगी जब आप सभी लोगों को कंपाउंड्स भी याद होंगे। तो सबसे पहले आप लोग जितने भी इस चैप्टर में रिलेटेड कंपाउंड्स आए हैं तो कंपाउंड्स के नेम एक पेज पर लिखकर आप सभी लोग रिवाइज कर सकते हैं, और जितनी ज़्यादा आप लोग रिएक्शन सॉल्व करेंगे उतना ही ज़्यादा अच्छे तरीके से आप लोग इक्वेशंस बना पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है यहाँ पे, write the balanced chemical equation with state symbols for the following reaction. तो यहाँ पे सबसे फर्स्ट दिया हुआ है solution of barium chloride and sodium sulphate in water reacts to give insoluble barium sulphate and the solution of sodium chloride. तो यहाँ पे सॉल्यूशन किसका दिया हुआ है, बेरियम क्लोराइड। तो बेरियम क्लोराइड का फॉर्मूला आप लोगों को याद होना चाहिए, B A C L two ये लिखा हुआ है। एंड सोडियम सल्फेट, तो सोडियम सल्फेट का फॉर्मूला होता है N A two S O four. तो जब इन दोनों को मिलाएंगे, यहाँ पे आगे लिखा हुआ है रिएक्ट, तो रिएक्ट का मतलब दोनों मिलके यहाँ पे किसी न किसी रिएक्शन का कोई कंपाउंड बनाएंगे। तो ये दोनों मिलके यहाँ पे बी ए एस ओ फोर यानी कि बी ए ये एस ओ फोर यानी कि डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन यहाँ पे लग रही है। तो B A S O four ये बन गया बेरियम सल्फेट, और यहाँ पे भी एन ए और सी एल, तो यहाँ पे बच गया एन ए सी एल। अब इक्वेशन को बैलेंस करने के लिए आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे सी एल टू में भी टू है, एन ए में भी टू है, लेकिन यहाँ पे सिंगल सिंगल था, इसलिए यहाँ पे हमने टू लगा दिया। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है sodium hydroxide, sodium hydroxide reacts with Hydrochloric acid solution to produce sodium chloride solution and water. तो यहाँ पे सोडियम हाइड्रोक्साइड NaOH होता है, आप लोग जानते ही हैं। तो रिएक्ट कर रहा है हाइड्रोक्लोरिक एसिड यानी कि HCl के साथ, तो NaOH plus HCl। अब आप लोग इजीली समझ सकते हैं कि Na और Cl मिलके NaCl बनाते हैं, और यहाँ पे H ये बचा और यहाँ पे जो हमारा HO ये बचा, तो H और HO मिलके हमारे H2O बना देते हैं। आगे हम लोगों को इक्वेशन की बैलेंसिंग देख लेनी है और हमारी रिएक्शंस कंप्लीट हो जाएगी। और आप लोगों को कोई भी क्वेरी हो तो आप लोग मुझसे इस कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you.